Hello everyone, welcome back to Ninjaprep. This is Kapil Goyal. इस वीडियो में हम Classical electrodynamics का एक और टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं और टॉपिक का नाम होगा gauss law. हम डिस्कशन करेंगे कि gauss law का जो integral फॉर्म है वो क्या होता है, gauss law का जो differential फॉर्म है वो क्या होता है। वीडियो को कंटिन्यू करें उसके पहले यदि आप लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक इसलिए करना है क्योंकि अगर आप लोगों के काम का नहीं है ये वीडियो तो जिन लोगों के काम का है वहाँ तक ये पहुँच जाएगा, क्योंकि ये सर्चेज में आ जाएगा। दूसरा, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जैसा कि मैंने आपको अपने हर वीडियो में कहा है जो अभी मैं रेगुलरली अपलोड कर रहा हूँ कि 10 दिसंबर से मैं एमएससी प्रीवियस फिजिक्स के, प्रीवियस नहीं बोलूँगा, msc physics के जो ऑनलाइन बैचेज़ हैं वो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, जिसमें सबसे पहला जो सब्जेक्ट होगा वो होगा Classical mechanics. तो जो भी लोग Classical mechanics में थोड़ी बहुत भी दिक्कत महसूस करते हैं, जिनको लगता है कि उन्हें एक एक्स्ट्रा जो कोचिंग बोल लो या एक्स्ट्रा ट्यूशन की ज़रूरत है, तो वो ये लोग ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। डिटेल्स के लिए आप जो नंबर स्क्रीन पर चल रहे हैं उन पर कॉल करके या व्हाट्सएप मैसेज करके आप डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं, डिटेल ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले बात करूं मैं gauss law की, है ना। हालांकि gauss law से आप लोग बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आप लोगों को नहीं पता होगा, आप लोग सभी लगभग फैमिलियर होंगे अगर आप एमएससी में हैं तो। तो gauss law क्या कहता है कि जो एक क्लोज सरफेस है उससे जो उसका फ्लक्स है, आउटगोइंग फ्लक्स है, वो एनक्लोज चार्ज और एप्सिलॉन का जो रेशो है उसके बराबर होता है, है ना। हमने ये पढ़ा है कि according to this law, according to this law, this law, outgoing flux, outgoing flux, flux through a closed surface, through a closed surface, closed surface is equal to, equal to Q enclosed upon epsilon naught। या एप्सिलॉन भी लिख सकते हो अगर जो मीडियम लिया हुआ है आपने कुछ भी, यहाँ ज़रूरी नहीं है कि आप एप्सिलॉन नॉट लगाओ। एप्सिलॉन नॉट कब लगेगा, जब आप किसको यूज़ कर रहे हो, जब आप वैक्यूम को यूज़ कर रहे हो। अदरवाइज आप इसको Q Q in upon epsilon भी लिख सकते हैं। इस चीज़ का क्या मतलब है, इस चीज़ का मतलब है एनक्लोज चार्ज। इसका मतलब क्या है, एनक्लोज्ड चार्ज, ठीक है। अच्छा जी, अब थोड़ा सा इसको डिटेल में समझ लेते हैं कि इसका मतलब क्या है। अच्छा, एक और डेफिनेशन इसकी हम इसकी लिख, लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं कि closed surface integration, surface close surface integration, closed surface integration, close surface integration of electric field, of electric field is equal to is equal to Q enclosed upon epsilon. Epsilon naught कब लिख दोगे? जब ये वैक्यूम की बात होगी। एप्सिलॉन कब लिख दोगे? जब मीडियम की बात हो रही होगी। एप्सिलॉन और एप्सिलॉन नॉट में क्या रिलेशन होता है ये हम पहले लेक्चर में हम बात कर चुके हैं, तो दोबारा से उस चीज़ को बात करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो साहब, इनका मतलब हम समझ लेते हैं कि ये कहानी है क्या एक्चुअल में। सबसे पहले तो ये लिखा हुआ है ई डॉट डी एस और क्यू एनक्लोज्ड ओवर एप्सिलॉन, ये लिखा हुआ है। अगर मैं वैक्यूम मान लूँ तो उसको लिख दिया मैंने एप्सिलॉन नॉट। तो ये जो फॉर्म है, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये हो जाता है integral form of Gauss law. ये जो है ये कहलाता है integral form of Gauss law, ठीक है, integral form of Gauss law. अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं इनका क्या मतलब है और ये gauss law जो है कब लगेगा, इस चीज़ के बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन फंसते हैं वो यहीं से फंसते हैं कि हम कहीं भी इसको टिकाते हैं। <clears throat> तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर जो ये क्लोज सरफेस है, इस क्लोज सरफेस का मतलब क्या है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो क्लोज सरफेस का अगर मैं मतलब निकालना चाहूँ तो अगर मैं आपसे ये कहूँ कि यहाँ पर आपको एक सर्किल दिया है, क्या दिया है? सर्किल। तो मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या ये जो सर्किल है, ये सर्किल जो बंद पड़ा है, क्या ये क्लोज सरफेस होगा क्या? क्या इसको हम क्लोज सरफेस कंसीडर करेंगे क्या? सवाल है ये, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक बार ये को देख, देखने को तो लगेगा हाँ यार ये तो क्लोज सरफेस है, तो यहाँ पर gauss law लग जाएगा, पर नहीं, gauss law के लिए जो क्लोज सरफेस है वो केवल वही होगी जो अपने अंदर वॉल्यूम को कंटेन करे, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्लोज सरफेस का मतलब होगा वो सरफेस जो अपने अंदर वॉल्यूम को कंटेन करे। अब सवाल ये निकलता है कि जो सर्किल है ये भी तो एक क्लोज सरफेस बना रहा है, पर क्या ये अपने अंदर वॉल्यूम को कंटेन करता है? नहीं करता। ये अपने अंदर किसको कंटेन करता है? ये अपने अंदर एरिया को कंटेन करता है। तो यहाँ से एक चीज़ मेरे को निकल के आ रही है कि जो ये gauss law है ये कौन से फिगर्स के लिए लगेगा? ये थ्री डी फिगर्स के लिए लगेगा, ठीक है, थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री के लिए ये लगेगा। क्यों? क्योंकि थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री जो भी होगी उनकी जो सरफेस होगी वो अपने अंदर किसको कंटेन करेगी? वॉल्यूम को कंटेन करेगी। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ से निकल के आती है कि जो क्लोज सरफेस है, क्लोज्ड सरफेस है, उस क्लोज सरफेस का मतलब क्या है? वो सरफेस जो अपने अंदर वॉल्यूम को कंटेन करे, ठीक है। Surface which contain, which contain volume in it, which contain volume it in it, वो सरफेस जो अपने अंदर वॉल्यूम को कंटेन करे। और वॉल्यूम को कंटेन करने का मतलब है कि ये जो लॉ है किसके लिए लगेगा? थ्री डायमेंशंस फिगर के लिए लगेगा। <clears throat> तो यहाँ से हम लिख सकते हैं it means, it means Gauss law, Gauss law is applicable, is applicable for three D geometry. ये किसके लिए लगेगा? थ्री डी ज्योमेट्री के लिए लगेगा। अच्छा, स्पेलिंग का थोड़ा इधर उधर हो सकता है भाई, इंग्लिश में मेरा इतना हाथ कोई अच्छा नहीं है, हाथ तंग है थोड़ा सा, तो स्पेलिंग गलत हो जाए तो उसको लेके गुस्सा मत करना। अच्छा, अब बात कर लेते हैं हम किसकी, कि एक बात तो ये हो गई कि क्लोज सरफेस का मतलब ये हो गया, और gauss law कब एप्लीकेबल है। <clears throat> फिर सवाल ये है कि क्या हर सवाल के अंदर gauss law को लगा दोगे क्या? को, कोई भी क्वेश्चन दिया उसको gauss law से सॉल्व कर लेंगे क्या? नहीं, गाउस का जो नियम है वो कुछ <clears throat> स्पेसिफाई प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। ज़्यादातर ये यूज़ में लिया जाता है सिमेट्रिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, सिमेट्रिकल फिगर्स के लिए यूज़ लिया जाता है। ठीक है, तो Gauss law, Gauss law is applicable, applicable mostly for symmetry. Three D symmetry मैं बोलूँगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, सिमेट्री, और इसमें भी मैं थ्री डी सिमेट्री बोलूँगा। कौन कौन सी सिमेट्री हम यूज़ करते हैं उसकी हम बात करें तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे स्पेरिकल सिमेट्री, स्पेरिकल सिमेट्री, फिर हम यूज़ करेंगे सिलेंड्रिकल सिमेट्री, सिलेंड्रिकल, और तीसरा हम यूज़ करेंगे पिल बॉक्स। अब ये पिल बॉक्स क्या होता है, सवाल ये है। <clears throat> ऐसा बॉक्स हम बना देंगे, ऐसा बॉक्स बना देंगे यूँ, ऐसा ऐसा ऐसा, तो ये ईंट का जैसा बन गया ना, ये क्या कहलाएगा, पिल बॉक्स। सिलेंड्रिकल सिमेट्री, ऐसा सिलेंडर बन गया, तो ये क्या कहलाएगा, सिलेंड्रिकल सिमेट्री। ऐसे स्पेरिकल सिमेट्री में ये हो गया। स्पेरिकल सिमेट्री में दो केस बन जाएंगे, एक हो जाएगा स्पेरिकल शेल का और एक हो जाएगा किसका, सॉलिड स्फीयर का। तो ये सिमेट्री हो गई। <clears throat> अब एक और चीज़ इंपॉर्टेंट, आप जो फॉर्मूला देख के आए हो ये वाला, close integration E dot D S equals to Q enclosed upon epsilon naught. ठीक है, तो यहाँ पर जो ये मैं लिख रहा हूँ ई डॉट डी एस, तो ये क्या इजीली सॉल्व हो जाएगा क्या भाई? अगर आपको इसका इंटीग्रेशन सॉल्व करना है तो आपको इन दोनों में से एक को बाहर निकालना है, या तो आप डी एस को बाहर निकालो और या आप ई को बाहर निकालो, क्योंकि आप डॉट प्रोडक्ट कर दोगे कॉस थीटा आ जाएगा, कॉस को जीरो भी ले लोगे तो भी इन दोनों का इंटीग्रेशन अगर आपको करना है तो एक को बाहर निकालना पड़ेगा। तो एक को बाहर निकालने का मतलब है एक चीज़ क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए। तो ये अगर मैं integral फॉर्म लगा रहा हूँ gauss law का, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है मेरा, वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए। ठीक है, तो एक कंडीशन और आ गई, क्या आ गई, electric field, <clears throat> electric field should be Electric field should be uniform, है ना भाई। एक कंडीशन और आ गई, electric field should be uniform. अब यूनिफॉर्म का क्या मतलब होता है, सवाल ये आ गया। यूनिफॉर्म का मतलब होता है electric field is do not depend on position coordinate, it is independent from position coordinates. Uniform का मतलब क्या हो गया, it is independent from position coordinate, ठीक है। यूनिफॉर्म जो है इलेक्ट्रिक फील्ड, <coughs> इसका मतलब क्या हो गया, independent independent from position coordinate, independent from position coordinates, ठीक है, इंडिपेंडेंट फ्रॉम पोजीशन कोऑर्डिनेट्स। अब ये क्या, देखो अगर मैं ऐसे लिखता हूँ ई बराबर ई आई कैप, तो यहाँ से मेरे को दिख रहा है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो एक्स डायरेक्शन में है। और अगर मैं ऐसा कुछ लिख दूँ कि ई एक्स आई कैप, तो यहाँ तो था एक्स डायरेक्शन में तो है पर वो डिपेंड नहीं कर रहा है, यानी कि पूरी एक्स डायरेक्शन में उसकी वैल्यू कांस्टेंट थी। पर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यहाँ पर देखो जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बदलेगी ई की वैल्यू क्या होती जाएगी, बदलती जाएगी। दैट मीन्स कि ये डिपेंड कर गया किसके ऊपर, कोऑर्डिनेट के ऊपर। तो ये जो वाला है ये क्या कहलाएगा, नॉन यूनिफॉर्म, <clears throat> ये क्या कहलाएगा, नॉन यूनिफॉर्म, और ये क्या कहलाएगा, यूनिफॉर्म। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए। तो अब क्या पता लग गया कि ये gauss law कब एप्लीकेबल हुआ, क्लोज सरफेस का क्या मतलब है, और उसके बाद हमें ये पता लग गया कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए, ठीक है। अब हम एक और चीज़ का पता कर लेते हैं, क्या है जो क्यू एनक्लोज्ड। इस क्यू एनक्लोज्ड का मतलब क्या है उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्यू एनक्लोज्ड, क्यू एनक्लोज्ड। तो क्यू एनक्लोज्ड का मतलब क्या है वो देख लेते हैं। क्यू एनक्लोज्ड का मतलब क्या है, जो भी हम सरफेस लेंगे, जो भी हम सरफेस लेंगे तो उसके अंदर जो चार्ज कंटेन होगा उसको हम क्या बोलेंगे, एनक्लोज्ड चार्ज। इसको हम क्या बोलेंगे, एनक्लोज्ड चार्ज बोलेंगे, एनक्लोज्ड चार्ज। अब इस एनक्लोज्ड चार्ज का मतलब क्या है वो समझे पहले। मान लो हमें ये एक स्पेयर दिया है, ठीक है, ये स्पेयर दिया है और हमें बोला है कि इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो। तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे तो मान लो इसके अंदर जो चार्ज है वो ये है क्यू वन प्लस का है और ये भी कितने का है, प्लस का क्यू टू। तो ये जो सरफेस बन रही है, ये सरफेस, इसको मैं वाइट कलर से भी बना देता हूँ। तो ये जो सरफेस बन रही है, इस सरफेस के अंदर एनक्लोज चार्ज जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, Q one plus Q two, दोनों प्लस के हैं। अब यही सवाल मान लो वापस से ऐसे पूछ लिया जाए कि ये सरफेस है और चार्ज यहाँ पर पड़ा है क्यू वन और एक पड़ा है माइनस क्यू टू, और आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है यहाँ पर। अब सबसे पहली बात तो यहाँ पर कोई भी सरफेस नहीं है, तो अगर कोई भी सरफेस नहीं हो तो हमें एक सरफेस बनानी पड़ेगी, क्लोज सरफेस। वो क्लोज सरफेस हमने बना ली, ज़रूरी नहीं वो गोल हो, बस वो क्लोज होनी चाहिए। तो जो हमने सरफेस बनाई है उस सरफेस को हम क्या नाम देंगे, गाउजियन सरफेस।
क्या नाम देंगे? गाउजियन सरफेस। हम जो सरफेस बनाएंगे तो उस सरफेस को हम क्या नाम देंगे? Gaussian surface. और जो चार्ज होना चाहिए वो उस गाउजियन सरफेस के अंदर होना चाहिए। तो ये गाउजियन सरफेस जो है इसके अंदर अब चार्ज जो है वो कितना है? क्यू एनक्लोज्ड। एक हो गया प्लस क्यू वन और एक हो गया माइनस क्यू टू, तो चार्ज कितना हो गया? Q one minus Q two. ठीक है, ये जो गाउजियन सरफेस है ये रियल भी हो सकती है क्योंकि यहाँ पर इसी के ऊपर हमने बना दिया, ये इमेजिनरी भी हो सकती है क्योंकि यहाँ पर पॉइंट बाहर था तो इसको ऐसे बना दिया। ठीक है, एक, एक केस और ले लेते हैं कि केस है ये, यहाँ पर चार्ज पड़ा है ऐसे, ये प्लस क्यू वन, ये प्लस क्यू टू, और हमें बोला कि इसके अंदर निकालो इलेक्ट्रिक फील्ड इसके अंदर, तो ये हमारी सरफेस हो गई गाउजियन सरफेस। अब इसके अंदर तो कोई चार्ज है ही नहीं, तो इसके अंदर कोई चार्ज नहीं है तो यहाँ पर क्यू एनक्लोज्ड कितना हो गया? जीरो। तो जिस जगह जहाँ पर पॉइंट निकालना है उसके चारों तरफ जो सरफेस कंसीडर हो रहा है, उसके चारों तरफ जो सरफेस बन रहा है उसके अंदर कितना चार्ज है वो क्या कहलाएगा? एनक्लोज चार्ज। और वो एनक्लोज चार्ज क्या होगा? वो एल्जेब्रिक समेशन होगा, जो भी चार्ज दिया हुआ है उसका एल्जेब्रिक समेशन होगा। एल्जेब्रिक समेशन का मतलब प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस। तो होपफुली ये जो चीज़ें हैं अभी तक समझ में आ गई होंगी कि gauss law क्या है, कब लगेगा, क्या इसकी कंडीशंस है, कौन-कौन सी सिमेट्रीज है, है ना, क्लोज सरफेस का मतलब क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब क्या है, क्यू एनक्लोज का मतलब क्या है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो वो कमेंट में अपने जो डाउट है वो लिख के भेज सकता है। कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ओपन है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो हालांकि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो 10 तारीख से है वो न्यू बैचेस ओपन हो रहे हैं। जिन लोगों को भी एडमिशन लेना है एमएससी की प्रिपरेशन करने के लिए वो एडमिशन ले सकता है। उसके लिए आपको जो ये व्हाट्सएप नंबर चल रहे हैं इस पर आपको मैसेज ड्रॉप करना पड़ेगा। बात करना चाहते हैं तो 6 से 7 में आप बात कर सकते हैं। आगे बात करते हैं। फिर हमने यहाँ पर ये लिखा, हमने यहाँ पर ये लिखा कि close integration of E dot D S ये किसके बराबर है, Q enclosed upon epsilon naught. अब ये जो चीज़ है ये क्या होती है, फ्लक्स ही तो होती है भाई। ये जो चीज़ है ये क्या होती है, फ्लक्स होती है। तो कुल मिलाकर बात ये हो रही है कि फ्लक्स जो है वो किसके बराबर है, Q enclosed upon epsilon naught. तो क्या ये स्टेटमेंट सही है क्या भाई? हम ऐसे बिना प्रूफ के मानने वाले थोड़ी हैं। क्या ये स्टेटमेंट सही है क्या? इसको चेक करने के लिए हमने क्या किया, हमने एक पॉइंट ले लिया, पॉइंट ले लिया और यहाँ पर जो चार्ज हो गया वो क्यू हो गया। हमने कहा कि यहाँ से आर डिस्टेंस दूरी पर किसकी वैल्यू निकालो, फ्लक्स की वैल्यू निकालो।
तो ये डिस्टेंस कितनी हो गई, आर हो गई। तो सबसे पहले तो हमें ये पता है, बहुत अच्छे से पता है कि कोई पॉइंट चार्ज है उसकी वजह से किसी पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ई, उसकी वैल्यू कितनी होगी, K Q over R square. ठीक है, तो जो फ्लक्स है फाई वो किसके बराबर हो जाएगा, integration close E dot D S, D S vector और इंटीग्रेशन ई। तो ई जो है उसकी वैल्यू कितनी हो गई, उसकी वैल्यू हो गई K Q over R square, और वेक्टर लेना है तो वेक्टर के लिए आर कैप लगा दिया। अब ये डायरेक्शन में हम बात कर रहे हैं, ये डायरेक्शन में तो हमें क्या मानना है, हमें क्या मानना है, हमें गाउसियन सरफेस माननी है। तो हमने इस पॉइंट के लिए एक सरफेस बना दी ऐसी गोल स्पेरिकल सरफेस। ये स्पेरिकल क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ कि ये किसके लिए लगेगा, थ्री डी के लिए लगेगा। अब याद करो, क्या याद करो, अब याद करो जो हमने स्पेरिकल कोऑर्डिनेट्स पढ़े थे, वहाँ पर मैंने बोला था कि रेडियस की डायरेक्शन में यदि आपको क्या चाहिए, सरफेस एरिया चाहिए, तो वो सरफेस एरिया को आप कैसे लिखते थे, उसको आप लिखते थे D S one R D R, D R constant करते थे तो वो आपका बनता था R D theta, R sine D theta और डी फाई, ये बनता था। और जिस डायरेक्शन में उसी डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर। तो यहाँ से डी एस कितना बन जाता था, वो बन जाता था R square, R square sine theta D theta D phi और आर कैप। ठीक है, फिर यहाँ से जब आप इसको डबल इंटीग्रेशन सॉल्व करके लाते थे, ये होता था कितना, जीरो से टू पाई, एक होता था कितना, जीरो से pi, R square sine theta D theta D phi और आर कैप। तो यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करते थे, तो इसको सॉल्व करते थे तो ये वैल्यू कितनी बनती थी भाई, डी डी फाई सॉल्व होकर कितना देता था, two pi, sine theta D theta कितना देता था, टू, तो ये कितना बनता था, फोर पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से ये वैल्यू बन जाती थी four pi R square R cap. तो कुल मिलाकर यहाँ पर डी एस की जगह डायरेक्ट हम क्या लिख सकते हैं, four pi R square R cap. तो हमारे पास जो सॉल्यूशन है फाई का वो क्या बन जाएगा, ई की वैल्यू कितनी है, ई की value K Q upon R square, K Q upon R square R cap, इसको कितना लिख दिया, फोर पाई आर स्क्वायर, और यहाँ पर क्या हो गया, R cap, R cap dot R cap क्या हो जाएगा, वन, बाकी सारा ये सॉल्व हो गया, इंटीग्रेशन हट ही जाएगा क्योंकि हमने वहाँ पर इंटीग्रेट कर लिया, यहाँ पर मैंने लगा भी दिया गलत है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा के क्यू आर स्क्वायर से आर स्क्वायर ख़त्म, तो ये हो जाएगा फोर पाई। ठीक है, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर ख़त्म, कितना हो जाएगा, फोर पाई। फिर के जो है के, के की वैल्यू कितनी हो गई, one upon four pi epsilon naught, तो one upon four pi epsilon naught, और ये जो है कितना हो गया क्यू और फोर पाई, तो फोर पाई से फोर पाई ख़त्म, तो ये कितना हो गया क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. और यही हम gauss law के अंदर पढ़ते हैं और ये प्रूव हो गया।
ठीक है, तो यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए कि प्रूव करके बताओ तो ये आपका प्रूफ हो गया। तो ये तो जो है वो कौन सा हो गया, ये integral फॉर्म हो गया। अभी सिर्फ मैंने आपको ये बताया है कि gauss law क्या होता है, कब कब ये यूज़ होगा और इसका integral फॉर्म भी अगर आपको ड्राइव करना हो तो कैसे करोगे। अब बात कर लेते हैं जो इसका differential फॉर्म है उसको हम कैसे पढ़ेंगे। कौन सा फॉर्म, differential फॉर्म। तो differential form, differential form of, of gauss law. तो differential form of gauss law के लिए हमें दो तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक क्या पड़ेगी कि हमें ये पता है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो बराबर होता है माइनस ग्रेडियंट ऑफ पोटेंशियल के। पोटेंशियल को मैं यहाँ वी से भी लिख सकता हूँ और फाई से भी, मैं फाई से लिख देता हूँ, है ना। तो ये हो गया पोटेंशियल। तो यहाँ पर फाई जो है वो फाई क्या है, फाई है पोटेंशियल, ठीक। इसको लिखा मैंने इक्वेशन फर्स्ट। फिर अब मैं लिख देता हूँ integral फॉर्म। तो integral फॉर्म क्या कहता है, ई डॉट डी एस, ये वेक्टर लगा दिया, बराबर close integration, sorry close integration नहीं होगा, Q dot in, Q epsilon, Q enclosed upon epsilon. Epsilon naught कब लगाएंगे, एप्सिलॉन नॉट जब लगाएंगे जब हम वैक्यूम की बात कर रहे हैं। अगर वैक्यूम की बात नहीं कर रहे तो सिर्फ एप्सिलॉन लिख दो। इसको लिख दिया इक्वेशन दो। फिर हमने एक पढ़ी है गाउस डाइवर्जेंस थ्योरम। कौन सी थ्योरम पढ़ी है, Gauss divergence theorem. Gauss divergence theorem. तो वो गाउस डाइवर्जेंस थ्योरम जो है वो थ्योरम क्या कहती है, गाउस डाइवर्जेंस थ्योरम, कि अगर कोई वेक्टर क्वांटिटी है, vector quantity let suppose A, तो A dot D S close integration में इसको आप लिख सकते हो divergence of A vector dot D V. तो इसी तरह से जो आपके पास लिखा है E dot D S, E dot D S, उसको आप क्या लिख सकते हो, उसको लिख सकते हो divergence of E dot D V. इसको लिख दिया मैंने इक्वेशन नंबर तीन। तो मैं क्या करने वाला हूँ, ये दो में जो ये ई डॉट डी एस है इसको रिप्लेस कर दूंगा किससे, integration divergence E dot D V. तो from equation, from equation two and three, तो टू एंड थ्री की बात कर लें तो क्या बनेगा, टू एंड थ्री से अगर हम बात करें तो यहाँ बनेगा डाइवर्जेंस ई डेल वी और ये क्या हो जाएगा क्यू एनक्लोज्ड अपॉन एप्सिलॉन। अब एक चीज़ जो आपको पता होगी, मेरे समझ में पता होगी, कि अगर आपके पास volume charge density, rho, rho का मतलब क्या है, volume charge density, volume charge density है, तो टोटल जो चार्ज है वो किसके बराबर होता है, integration volume charge density into dV.
तो मैं क्या करूँगा, ये वैल्यू यहाँ पर रख दूंगा, यहाँ रख दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, divergence dot E D V, और ये क्या हो जाएगा, ये वन अपॉन एप्सिलॉन बाहर, ये क्या हो जाएगा रो डी वी। इसको ट्रांसपोज करके हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं divergence dot E minus rho upon epsilon और डी वी बराबर जीरो, जिसको फर्दर अगर हम सॉल्व करें तो ये बराबर हो जाएगा रो अपॉन एप्सिलॉन। ये किसके लिए है, मीडियम के लिए, और वैक्यूम के लिए लिखोगे तो डेल डॉट ई और rho rho upon epsilon naught, ये आ गया किसके लिए, वैक्यूम के लिए, और ये मीडियम के लिए। तो ये जो फॉर्म बनी इसको हम कहते हैं differential form, differential form of Gauss law, of Gauss law. अब इन दोनों के अपने अपने अलग अलग यूज़ है। क्या यूज़ है, जैसे कि जो integral फॉर्म है इसको मैक्सवेल इक्वेशन भी कहते हैं भाई, है ना, इसको मैक्सवेल इक्वेशन भी कहते हैं। दोनों के अपने अलग अलग क्या यूज़ है। जो integral फॉर्म है वो जनरली यूज़ होता है स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स के लिए या सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स के लिए, और जो ये यानी कि स्फेरिकल सिमेट्री अगर मिलेगी और सिलेंड्रिकल सिमेट्री मिलेगी तो उनके लिए नॉर्मली हम यूज़ करते हैं integral फॉर्म। जबकि जब हम ये जो differential फॉर्म वाला है इसको जब हम यूज़ करेंगे, जब हमें क्यूबिक क्यूब वाले क्वेश्चन मिलेंगे या क्यूबॉइड वाले क्वेश्चन मिलेंगे तो वहाँ पर हम इसका यूज़ करेंगे। या ऐसा कह लो जहाँ पर जब इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमें मिलेगा वो मिलेगा यूनिफॉर्म ना मिलकर नॉन यूनिफॉर्म मिलेगा, क्योंकि यहाँ से हमें डिफ्रेंशिएट करना आसान हो जाएगा, तो उस केस में हम इसका यूज़ करेंगे। तो ये था आज का लेक्चर। होपफुली आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। चैनल को छोड़ने के पहले यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और लाइक तो भाई ज़रूर करना है, क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि अगर आप लोगों के काम का ये नहीं है तो जिन लोगों के काम का है आपके लाइक करने से वहाँ तक ये पहुँच जाएगा। दूसरी चीज़, बैच के बारे में मैंने आपको बता दिया है, दस तारीख से न्यू बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं। जो भी लोग एडमिशन लेना चाहते हैं वो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर मैसेज ड्रॉप करके या कॉल करके पूछ सकते हैं कि ज़रूरी जो भी इन्फॉर्मेशन उनको लेनी है उसके बारे में बात कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, bye bye.